हे गाइस, स्वागत है एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे कि आपका मोबाइल जो है लैग कर रहा है, हीट कर रहा है और गर्म हो रहा है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कंटिन्यू देखना है। ये वीडियो देखने के बाद कुछ ऐसी सेटिंग बताएंगे, अगर आप लोग कर लोगे तो आपका मोबाइल भी लैग नहीं करेगा, हीट भी नहीं होगा, साथ में आपका मोबाइल गर्म भी नहीं होगा। तो दोस्तों वीडियो को कंटिन्यू देखना है। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है। तो पहले सेटिंग आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे, ठीक है। तो नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे मिलेगा आपको लोकेशन सेटिंग। अब लोकेशन सेटिंग दोस्तों क्या है, यहाँ पे आपकी बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है। यहाँ पे लोकेशन हम बंद करने को नहीं बोलूँगा, ठीक है, लेकिन यहाँ पे एक सेटिंग आपको मिल जाएगी जिसका नाम हो लोकेशन सर्विस। इस पर क्लिक करना है। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे आपको दो सेटिंग देखने को मिला है, WiFi scanning and Bluetooth scanning. अब दोस्तों ये क्या काम करता है, यहाँ पे हमारा मोबाइल जो है, कहीं हम सिटी में जाते हैं दोस्तों, घर से बाहर निकल के जाते हैं, वहाँ पे आपको बहुत सारे वाईफाई खुला मिलेंगे, साथ में बहुत सारे आपके ब्लूटूथ खुला मिलेंगे। तो ऐसे में क्या है, आपका जो मोबाइल है वो आप लोगों का स्कैनिंग करना शुरू कर देता है, तो हमारा मोबाइल बहुत ही हीट हो जाता है और हैंग कर जाता है और लैग कर जाता है। तो दोस्तों ऐसे में आपको क्या करना, वाईफाई स्कैनिंग में जाना, इसको आपको यहाँ से बंद करना है और साथ में आपको ब्लूटूथ स्कैनिंग को जाना है, यहाँ से आपको बंद कर देना है, ठीक है। पहली सेटिंग आपको ये करना है। अब दूसरे नंबर की सेटिंग करने के लिए आपको जाना है आपको अपने मोबाइल के एडिशनल सेटिंग में। अब एडिशनल सेटिंग में जाने के बाद इसको यहाँ से आपको ओके करना है। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे मिलेगा आपको डिप्लोपर ऑप्शन, यहाँ पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग मिल जाएगी जिसका नाम है बैकग्राउंड प्रोसेसेस लिमिट। अब दोस्तों ये सेटिंग क्या काम करता है, सबसे पहले आप लोगों को ये जानकारी करना है, तो मैं उस सेटिंग को यहाँ से ले लेता हूँ, ठीक है। तो आप लोगों को नीचे स्क्रॉल करते जाना है और यहाँ पे जो आप लोगों को सेटिंग जब मिल जाए तो आप लोगों को ये वाली मिलेगी बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, इस पर क्लिक करना। अब दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए स्टैंडर्ड लिमिट पर है दोस्तों। तो ये क्या करता है, हम मोबाइल अपना चलाते जाते इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब जितने भी एप्लीकेशन सारे हम अपने ओपन करते रहते हैं, ठीक है। वो हम काट कर अपना मोबाइल बंद कर देते हैं, लेकिन वो क्या करते हैं, सारे हमारे बैकग्राउंड में रनिंग करते हैं। तो ऐसा जो हमारा मोबाइल है, का जो प्रोसेसेस है वो बढ़ जाता है, तो हमारा मोबाइल हैक कर जाता है। तो आपको यहाँ पे क्या है, आपको एट मोस्ट वन प्रोसेस पे क्लिक करना है, ताकि कोई भी एप्लीकेशन अगर लास्ट में जो चलाएंगे दोस्तों, सिर्फ वही आपका मोबाइल प्रोसेस करेगी और आपकी जो जितनी भी एप्लीकेशन है वो नहीं करेंगी। आपको बैक होकर आना है। अब तीसरे नंबर की सेटिंग करने के लिए आपको प्ले स्टोर में जाना है और यहाँ पर आपको अपना जो प्रोफाइल है इसको देख लेना है। क्लिक करके नीचे आना है, सेटिंग में क्लिक करना है, नेटवर्क परफॉर्मेंस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको मिलेगा ऑटो अपडेट ऐप्स, इस पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए आपको मिलेगा update all apps over WiFi और मोबाइल डाटा।
दोस्तों ये हमारा यहाँ पे क्लिक होता है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या काम करता है, कोई भी हम गेम खेल रहे होते हैं या मूवी देख रहे होते हैं, गेम खेलते समय क्या होता है, किसी भी एप्लीकेशन का अगर अपडेट आ गया तो वो होना स्टार्ट हो जाता है। जब वो होना स्टार्ट होगा तो दोस्तों हमारा मोबाइल लैग कर जाएगा। तो इसको हमेशा आपको डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स पर क्लिक करना है ताकि आपका मोबाइल हीट ना हो, गर्म ना हो और लैग ना हो। तो दोस्तों ये जो मैंने तीन सेटिंग बताई, अगर तीनों सेटिंग आपने कर ली तो आपका मोबाइल हीट नहीं होगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कर देना। धन्यवाद।